नमस्कार परणाम दोस्तों दिखिए मैं डियस बावो और आज का भुलोग चैनल थोड़ा खेती बारी के समझ में बना रहा हूं बहुत ही अच्छा है और हमारे साथ देखिए हमारे नेता जी भी है हमारे बड़े भुज़ा संकर सिंग जी और आज हम लोग इंदी का खेत मे कैसे किया जाना चाहिए धान को ब्या करने से पहले कैसे खेत को तयार किया जाता है तब जाके आपका धान का ब्या कितना पर्सेंट जमरेसन किलियर होता है उसको जानने के लिए आज हम लोग वीडियो बना रहे है तो पीछे देख सकते हैं कि खेत में ट्रेक्टर चल रहा हुआ है ध्यार किया रहा है यानि की थान को विया को कि छिवकव करना है कि इसने काक्षभ करना को आए। यानि कि हमारे संकर भया से जानते हैं और खेट के बारे में समझते हैं और धान का बिया करते हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं आप बने रहे हमारे साथ डियस वाव भुलोक्स में और हाँ वीडियो यदि पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा व हमारे साथ जुड़ चुके हैं नेता जी तो नेता जी एव ने पता रिकिक इतना मेहनत से आप खेट तयार चार आउये दिन के लिशीया करने केलcciones इसके प्या पर फिर हो पर करेंगे में ऑच्छा से इन अच्छा से अगल पीया को लंतरी तरां आख झार नहीं और टैयंगा घ्गांट भी ज्यादा होगे ंत्थ हो जहतका है यह खेते दम लब लबाना चाहिए कदाई दम उपर से द दूर से महाकना जाए कि कदाई हुआ है एक सब्ता को अले पानी डाली है हाँ इसके बाद जो सडाक है इसके बाद फिर उसको जो है अच्छा से पदाई तयार किजिए उसको देखे दोस्तों ऐसे नद्धान का खेती होता है और लोग सुचते हैं कि बहुत आसानी से हमारा बीया तयार हो जाए देखे इसमें कितना मेनद की हैं नेता जी अच्छा से अगप लोगा सही करें बिलकुल सही वे देख रहे हैं आप पीछे ट्रैक्टर भी चल रहा होगा और हम यहां नेता जी से बात भी कर रहे ह हैं बहुत ही मतलब कहा जातो खेत को किस परकार से तयार करना चाहिए बीहन करने से पहले उसको हम लोग बता रहे हैं और देखा भी रहे हैं वीडियो में और देख सकते हैं कि हैं ट्रैक्टर चल रहा है और हर के माध्यम से ही चल रहा है रोटावेटर के माध्यम से नहीं ह सब्सक्रों मुझत हैं और तो स्ट will in ये दिए बना रहे है से आठ कि This ऐस सब्सक्रीन निक्टाइब आप उसको मैं किप तो अभी चीड़ों न महीं कीतने सब्सक्रों मैं तलि एसे कौछ डिन को सब्सक्रों अच्छा बढ़ जाएगा पूड़ा साफ पानी हो जाएगा तब चार पांद गणता अच्छा सकेंड टाइम तक पांच घंटा इसको रेष्ट चाहिए कदाई को बैठने के लिए और जब कदाई बढ़ जाएगा साफ हो जाएगा पानी इसको पर भी अच्छा ये खाद जो ला है आप थोड़ा खाद के बारे में हमारे भाई लोग को बताएंगे थोड़ा पांच चाहिए ना आदमी लोग कम सुनते हैं हमारा इक चाहिए खाद है अभी खेट तयार करके उपर से डाल देंगे इसके बाद जो है अपना जो है काम करना चालो कर देंगे देख सकते हैं दोस्तों कि कीज़ परकार सक केच्छा खाद है ये देखिए जीवाडू है जी मसूस होता है से खुद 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 करते हैं यानि कि इसमें जू है इसमें पाताई को पूरा वो कर देगा एदम बेहतरी मना देगा और जमरेशन बहुत अच्छा होगा तो एक केच्वा खाद का उप्योग कर रहे हैं इस कीचड में डालेंगा भी जब पानी बढ़ जाएगा तब इसको डालने के बाद भी अच्छा निकले और एक हाद का क्वाल्टी भी अच्छा हो तो ए रहा खेत का तो हम लोग जो बता रहे हैं एक खेत कैसे कियार करते हैं इस विधी को हम लोग बता हैं और आप भी इस विधी को क्यों करेंगे तो अब का भी खेत हो और देखित में एक भी घास नजब नहीं आ रहे होगा बहुत सँधार बन चुका है दो में तुमें लब लबर आ रहा है पानीवी डेखेए इसमें काफी पानी है काम भर ना ज्यादा है ना कम है खेत हम है तो बहुत और अब इसमें 5 घंटा तक इसको छिटेंगे नहीं 5 घंटा में इसका जो किचड़ होगा नीचे बध Beimट जायेगा और पानी सबसे लगा तब इसमें भीया छिटेंगे यानि कि धानका चिट्काव करेंगे वहरुश टाइम इस खाद का उपयोग करेंगे जो खाद दिखाई जए रहा है दोस्तों इस खाद का उपयोग उश टाइम करेंगे तो चलिए अब इस खेट में भी ए प्षडा देरी में उसी परकार के बनाया जाएगा तो आज का भ्लोक्स में इतना ही अगले भ्लोक्स फिर से मिलेंगे एड़ी वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों तो लाइक कोमेंट से जरूर कीजिएगा धन्यवाद